अमस्ते फ्रेंड्स मैं हूँ दीपा सींग फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ऐसे बिल्कुल आसान से योगासन आपकी कमर दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगी और इसके साथ ही ये आपके पेट को बिल्कुल कम कर देंगे अगर आपको पेट की चरवी कम करना है अगर आपके कमर में दर्द नहीं है तब भी आप इन योगासन को कर सकते हैं या अगर आपके कमर में बहुत जादा दर्द है आपके पेट पर चरवी नहीं है आपको सिर्फ कमर दर्द ठीक करना है तो भी आप इन योगासन को कर सकते ह और प्रेट्स मैं यह बात आपको इसलिए बूरी हूं क्योंकि क्योंकि पिछले कुछ दौह से मेरे पास इतने सारे कॉमेंट्स आये हैं हमारी कमर में दर्द रहता है तो क्या हम इस योगशन को कर सकते हैं मैं हमारी कमर दर्द के लिए को योगशन बताई है या पिर यह जो कम करने वाला आपने एक्सरसाइज बताई है तो क्या इसको कमर दर्द वाले कर सकते हैं इस तरीके के बहुत सारी कॉमेंट्स आए हैं तो आप योगासन को कर सकते हैं तो देखते हैं वो कौन से हैं हमारी योगासन सबसे पहला जो हमारा योगासन है इसके लिए आपको सबसे पहले आरब से लेट जाना है दोनों हाथों को फ्लोर पर आरब दे रख लीजिए तरीके से और अब आपको आपको खीचते पेगोगे इस तरीके से जितना अपने आपको उथा सके जरूरी नहीं है पूरा मेरी तरह कर पाये इस तरीके से अप जितना उठा सटे हैं अपनी अपर बॉडि के ऊठाएंगे यहाँ पर वन से लेकर four second तक रुक्येंगे और शांस को झोड़ते वे इस तरीके से करना है यह हमारा भुजंगाशन साज को खीच यह लोगर बोड़ी अपको नहीं उठाना है सिर्फ अपर बॉड़ी सासको झोड़ते कम से कम आपको शुरूबांत में इसको से लेकर 15 करना है वान टू साज का द्यान रखें त्री फोर फाइब शिक्स सेवन एट नाइन टैन अगर आप इस तरीके इस नहीं कर पाते हैं तो अपनी दोनों हातों को इस तरीके से हम बैंट कर लेंगे और दोनों हातों को फ्लूर पर इस तरीके से रखेंगे यहां पे रुकेंगे और फिस दाइगे से दोनों मैंसे कोई भी तरीके से आप इस योगर्शन को कर सकते हैं इसको आपको करना है शुरू आपने 10 से लेकर 15 बार और इसके आप तू सेट जरू लगाईए कमर दर बिल्कुल खत्म हो जाएगा और आपका जो पेट है वो भी बिल्कुल कम हो जाएगा सेकेंड जो हमारा योगासन है आराम से रिलैक्स होके लेटेंगे अपने दोनों हट्टों को इस तरीके से आपको सीधा रखना है जैसे थोड़े से अप कमल भी कर सकते हैं आपकी जो अपर बॉड़ी है इसमें बिल्कुल मूब नहीं करेगी सिर्फ लोवर बॉड़ी मूब करेगी आपके बैक पैन है वो बिल्कुल ठीक होगा आपका पेट साइड फैट सब खत्म हो जाएगा साइड से जाएंगे थोड़ा सा रुकेंगे टू दूसरी तरफ कि वापस आएंगे इसी तरीके से आपको करना है इसको कम से कंट टॉंटी बार यानिकर टैन बार एक तरफ से वान टू थ्री थोड़ा थोड़ा आपको रुखना भी है मैं थोड़ा सा जल्दी बता रही हूं आपको लेके रुखना है फोर फाइव सेवन एट नाइन बहुत अच्छी स्ट्रेचिंग होती है आपको इसमें बैक पैन में आपको बहुत रिलीफ मिलेगा और आपका पेट तो इससे कम होगा ही कितना हुआ टैन टैन नाइन एट सेवन सिक्स फाइव फोर थ्री टू वन फ्रेश ध्यार रखें जब आप साइड से जाते हैं तो आपको थोड़ा सा रुखना भी है यहां पर मैं थोड़ा सा जल्दी बताई हूं लेकिन आपको यह पर टू से लेकर ठीशेगे रुख जाना है ताकि आपको अच्छे से स्ट्रेचिंग हो और आपका पेट भी जल्दी से कम हो इसको आपको करना है 20 बार 10 पार एक तरफ से और 10 बार दूसरी तरफ से धीरे धीरे करना है रिलेक्स करते हुए जल्दी आपको बहुत नहीं है और आपका बैक पैंट इससे बिलकुल खत्म हो जाएगा और पेट भी कम होगा साइद फैट है वो भी खत्म हो जाएगा और आपको कोई परेशानी नहीं होगी इसको आप आराम से अलती-पालती मार के बैठ जाएंगे आपकी जो पीठ है वो इसमे कमर सीदी रखना है बस अपको साइड से इसमें स्ट्रेच करना है फ्लौर पर हाथ को रहने और साइट से जाना है इस तरीके से बस आपको बहुत नहीं जाना है थोड़ा सा जाएंगे साइड से आएंगे बापस दूसरी तरफ इस तरी के से इसको आप आराम से अपने बैक पैंड में कर सकते हैं अपको बैक पैंड भी इससे कम होगा और आपका ये पूरा फैट भी जाएगा इसको आपको करना है 10 बार एक तरफ वान टू थोड़ा थोड़ा रुख सकते हैं थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन ध्यान रखे इस योगाशन को करते समय आपकी जो बैक है वो आगे की तरफ नहीं जुकना चाहिए कोई भी योगाशन कर रहे हैं बैक में पैन है आपको आगे की तरफ इसमें नहीं चुकना होता है बस आपको यहाँ पर इसमें यही ध्यार देना है तो इसको आप तैन बार एक तरफ से और तैन बार दूसरी तरफ से टोट लिए आपको 20 बार इसको आपको करना है और इसके भी आप थ्री शेट आराम से लगा सकते हैं आपको कोई परेशानी नहीं होगी पेट भी कम हो जाएगा और आपका कमर दर्द भी इसमें बिल्कुल खत्म हो जाएगा क्योंकि इससे आपकी यहां से इसको अच्छी स्ट्रेंड बिलती है कि सारे कि सारे जो भी योगासन है आज के वीडियो में इतना ही आई होप आपको मेरा यह वीडियो परसंद जरूर आया होगा योजपो लगा है अगर आपने मुझे अभी तक सब्सक्राब नहीं करा है तो पटापट कर दीजिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में अपने आपको हमेशा फिट रहें